बैंकों में होने वाली गलत बीमा उत्पादों की बिक्री पर रोक लगेगी। सरकार ने सभी सरकारी बैंकों से बीमा उत्पादों की गलत बिक्री रोकने और खाता धारकों के हितों की सुरक्षा सुनिश्चित करने को कहा है। वित्तीय सेवा विभाग को लगातार शिकायतें मिलने के बाद ये कदम उठाया गया है। विभाग को ऐसी तमाम शिकायतें मिली हैं कि बैंक और जीवन बीमा कंपनियाँ ग्राहकों को पॉलिसी बेचने के लिए धोखाधड़ी वाले और अनैतिक तरीके जो है वो अपनाए जा रहे हैं। सर, ये जो कहा गया है, इससे क्या वाकई में Misselling रुक पाएगी बीमा की?
Misselling बीमा में विपुल अब बड़ी समस्या बन गई है। वित्त मंत्रालय के पास ऐसी भी शिकायतें पहुँची हैं जहाँ बैंकों ने रिटायर्ड लोगों को 60 और 70 साल 75 साल के लोगों को भी life insurance के प्रोडक्ट बेच दिए हैं। ऐसी शिकायतें उनके पास आई हैं। और चूँकि ज़्यादातर बैंक अपनी subsidiary insurers की की पॉलिसीज़ बेचते हैं, क्योंकि भारत में कई सारे बैंक बीमा कंपनियाँ भी चलाते हैं, बीमा कंपनियों में शामिल हैं, तो अधिकांश लोगों को उन पॉलिसीज़ को बेचा जाता है। ऐसे कई मामले सरकार के पास भी, रिजर्व बैंक के पास आए हैं सूचना में। जैसे लोग जब एफडी कराने जाते हैं बैंक में तो उनसे कहा जाता है कि आप इतने पैसे की एफडी करा लीजिए और इसकी बीमा बीमा पॉलिसी खरीद लीजिए। यह बात आरबीआई भी इससे पहले बैंकों से स्पष्ट रूप से कह चुका है, लेकिन अब सरकार को भी, चूँकि सरकार बैंकों की मालिक है, उसकी उसकी सबसे बड़ी हिस्सेदारी है, तो उसने भी कहा है कि बैंकों को अपनी ये अनएथिकल और गलत प्रैक्टिसेस बंद करनी चाहिए। भारत में वित्तीय साक्षरता की स्थिति जटिल है, लोगों को, ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं है। बैंक उनका पहला दरवाज़ा होता है जहाँ से वो वित्तीय साक्षरता की में में प्रवेश करते हैं या वित्तीय या फिनेंशियल इकोसिस्टम में जाते हैं, और वहीं उनको पहली बार धोखा मिल जाता है कि वो बैंक में खाता खोलने जाते हैं और उन्हें बीमा बेच दिया जाता है।